नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, एक हर घर में प्रयोग होने वाली चीज़ होती है और जब भी हम खाना बनाते हैं सुबह शाम तो उसमें एक कॉमन चीज़ होती है हल्दी। हल्दी जो है हर व्यक्ति प्रयोग करता है, चाहे वो किसी भी धर्म से है, किसी भी जाति से है। लेकिन दोस्तों, जब भी हम दवाई के तौर पर जैसे हल्दी का प्रयोग करते हैं तो हमें जो है घर की हल्दी का ही प्रयोग करना चाहिए। ये पहले ये मेन चीज़ है। तो दोस्तों, ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये अपने एक्सपीरियंस के ऊपर बना रहा हूँ, मतलब जो मेरा पर्सनल अनुभव होता है और जो मैं प्रैक्टिकल कर चुका हूँ। ऐसा नहीं कि मैं प्रैक्टिकल कर रहा हूँ या अभी सोच रहा हूँ और वीडियो बना रहा हूँ, मेरा ऐसा नहीं होता है। मेरा वीडियो बनाने के पीछे लॉजिक होता है, उसके ऊपर मैं काम कर चुका होता हूँ। हल्दी से दोस्तों कई तरह की दवाइयाँ बनती हैं, इवन कैंसर की भी, और बहुत सारे लोगों को मैंने नुस्खे बताए हैं। एक वीडियो के अंदर पहले भी मैं जिक्र कर चुका हूँ और उससे दो तीन लोग जो हैं वो ठीक हो चुके हैं और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले सभी माता भाइयों बहनों से ये निवेदन रहेगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, शेयर इसलिए करें कि न जाने किसके हाथ में ये वीडियो आ जाएगा और वो इससे लाभ ले सकता है। तो दोस्तों, इससे आपका क्या होता है, एक जैसे परोपकार की भावना होती है, आपका इससे परोपकार ही बढ़ेगा। तो परोपकार बनने, परोपकारी बनने की कोशिश करें। तो दोस्तों, अब कहूँगा कि हल्दी से आप क्या दवाई तैयार कर सकते हैं और कैसे दवाई तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जितनी आपको दवाई तैयार करनी है उतनी आप हल्दी ले लें, हल्दी का पाउडर ले लें, जो घर का पिसा हुआ हो, घर की हल्दी हो। और इसके अंदर विशेषता यह होती है कि ये तीसरे साल निकाली जाती है, छोटी गांठ वाली होती है। अब चौथे साल जो वो सड़ जाती है वो थोड़े हल्के रंग की लाल हो जाती है और जिससे कुमकुम बनता है। कुमकुम दोस्तों हल्दी से ही तैयार होता है और जो चौथे साल जाकर के कुदरती नेचुरल तौर पर बनता है, जिसको पीस करके कुमकुम के तौर पर प्रयोग किया जाता है।
अब इसके बाद दोस्तों जो हल्दी है, मान लिया आपने एक के जी ले ली, एक के जी हल्दी लेकर के, हल्दी का पाउडर लेकर के उसके अंदर जो ताज़ी कच्ची हल्दी होती है उसका रस निकाल करके उसको डेली उसके अंदर भिगो दो। ये प्रोसेस आपको डेली करना है, चाहे आप दस बार करो, इक्कीस बार करो, इक्कीस बार कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, सौ बार कर लेंगे तो और अच्छा रहेगा, और हज़ार बार कर लेंगे दोस्तों तो इसकी एक चुटकी हल्दी या दो चुटकी हल्दी जो है इसकी खुराक बनती है। और ये किसी भी तरह का कैंसर हो, जिसको हम हज़ार पुटी भी कहते हैं, सहस्र पुटी हल्दी भी बोलते हैं, तो हर बीमारी को जड़ से ख़त्म करने की, ऐसा नहीं कैंसर ही, हर बीमारी को एक यहाँ जिक्र करूँगा दोस्तों, ध्यान से सुनने वाले होते हैं मेरी वीडियो, लेकिन कुछ जैसे दोस्त हैं या कुछ भाई हैं जो शायद इतना पसंद नहीं करते हैं मुझे, लेकिन चलो मैं तो बताता हूँ और बताने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों एक और चीज़ होती है जिसको बोलते हैं हम गूगल, जो धूप के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन कुछ गूगल जो होता है वो सस्ता होता है और जो बढ़िया वाला गूगल होता है वो लगभग तीन चार हज़ार रुपये किलो होता है। अब इस गूगल को अगर आप माम दस्ते के अंदर थोड़ा सा घी टपकाते हुए, अगर आप थोड़ा थोड़ा घी टपकाते रहें, एक लाख चोट कर देते हैं, एक लाख चोट उस गूगल के अंदर कर देते हैं, तो दोस्तों शरीर के अंदर कोई भी बीमारी है, आंख में दर्द है, सिर में दर्द है, पेट में दर्द है, घुटनों में दर्द है, छाती में दर्द है, पीठ में दर्द है, कमर का दर्द है, दोस्तों शरीर की कोई भी बीमारी है, ये प्राचीन आयुर्वेद के शास्त्रों में चीज़ें ऐसी मिलती हैं। तो शरीर के अंदर कोई भी बीमारी है, किसी को बताने की जरूरत नहीं मुझे कोई रोग है, आप एक एक गोली सुबह शाम उसकी चने के बराबर लेना शुरू कर दें। दोस्तों गूगल एक बहुत बड़ी औषधि है, जैसे कि पुनर्वादी गूगल होता है, शिगुरु गूगल होता है, ये उसके अंदर फिर और जड़ी बूटियाँ जो मिलाई मिला दी जाती हैं, लेकिन अकेला गूगल अगर उसको एक लाख चोट कर दी जाती है तो दोस्तों एक स्वयं बहुत बड़ी दिव्य औषधि बन जाती है। तो उसी तरह ये हल्दी भी है, इसके भी बहुत सारे प्रयोग होते हैं। दोस्तों थोड़ा सा टाइम यहाँ एक और चीज़ कहूँगा, जिस तरह लोहार के पास या किसी मूर्ति का कार के पास कोई लकड़ी का पीस दिया जा, दिया दिया जाता है, तो उससे फिर आप हाथी की मूर्ति बनाओ, चाहे घोड़े की बनाओ, चाहे किसी भी देवता की बना लो। कहने का भाव ये है कि अगर आपके पास हल्दी है, गूगल है, तो उससे आप कोई भी दवाई तैयार कर सकते हैं, लेकिन उस चीज़ का फिर पता होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए। तो दोस्तों अब इस प्रकार आप उसको 21 बार कम से कम उसको पुट दे दें। इसको संपुट करना कहते हैं। उसको रोज़ धूप में रखना है, डेली उसके अंदर रस डालना है और फिर उसको सुखा लें। जब वो वापस सूख जाएगी फिर उसको पीस लें। फिर उसके अंदर जो देसी गाय होती है उसके फिर 21 बार या 11 बार उसको फिर संपुटित करिए 21 दिन के लिए। अब क्या होगा कि फिर इसको सुखा करके पाउडर कर लें और इसकी डोज जो रहती है दोस्तों, छोटा आधा चम्मच और साथ में 3 या 4 दाने काली मिर्च के। दोस्तों अगर किसी का यकृत वृद्धि है, फैटी लीवर जिसको बोल देते हैं हम, और उसके साथ सोनारक छाल का इस्तेमाल कर दी जाए तो जैसे कि फैटी लीवर वाले आजकल औरतें भी हो गई हैं और मैक्सिमम आज की तिथि में दोस्तों मैं कहूँगा कि 50 से 60% जो है लोगों का फैटी लीवर हो चुका है। तो अगर ऐसी हल्दी को आप आधा चम्मच डेली खाते हैं पानी के साथ तो दोस्तों ये फैटी लीवर में काम करेगी। साथ में सोनारक का एक छोटा सा टुकड़ा, उसका पानी जो है वो दिया जाता है रात को, उसको पानी को उसके टुकड़े को रात को पानी में डाल दिया जाता है और सुबह खाली पेट उसको पानी को पीना होता है। तो ये यकृत वृद्धि में काम करेगा। इसके बाद आता है दोस्तों कि जैसे कि किसी को कैंसर है, कोई नुकसान नहीं इस दवाई से, ये दवाई नहीं हल्दी ही है। फिर क्या करें कि छोटा सा चम्मच और उसके साथ 3 या 4 दाने काली मिर्च के पानी से खा लें, एक टाइम ले लें चाहे 2 टाइम ले लें। दोस्तों आप डे बाय डे के देखेंगे कि ऐसे मेरे को कॉल आए हैं, मैंने पहले ही उसके ऊपर वीडियो डाल चुका हूं मैं, और लोग ठीक हुए हैं। मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, लेकिन अगर कोई भाई प्रयोग करना चाहता है तो इसका कोई नुकसान नहीं है, कर सकता है, क्योंकि हल्दी है ये हर्बल चीज़ है। ये कोई भस्मा वाली जैसे मेटल होते हैं पड़े हुए, चांदी भस्म, अपना पारद भस्म या दूसरी कोई भस्मा वाली मेडिसिन होती है, वो साइड इफेक्ट कर देती है। कई बार लंबा टाइम ले लेते हैं तब भी साइड इफेक्ट करती है। ये हर्बल चीज़ें हैं और इसमें कोई आपको सीखने सिखाने वाली बात नहीं है कोई, ये आप कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों एक अंत में जिनको एलर्जिक asthma खांसी है, वो थोड़ा सा जैसे हल्दी का, इस हल्दी का चौ सॉरी आधा चम्मच, छोटा चम्मच, आधा चम्मच ले लें और उसके साथ काली मिर्च मिला दें थोड़ी सी, तीन चार दाने। उसको सा आ, उसको साथ में करें, शहद में मिला करके उसका प्रयोग करें दोस्तों। आप देखेंगे डंके की चोट पर कहता हूँ दोस्तों, ये इतना ज़बरदस्त प्रयोग है कि मैं यूट्यूब को बताना नहीं चाहता था, लेकिन मैंने आपको बता दिया। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दमे का मरीज है, खांसी का मरीज है, कैंसर का मरीज है, यकृत वृद्धि का मरीज है, दोस्तों आप प्रयोग करके देखिएगा और आप देखेंगे कि ये कितनी बड़ी औषधि है। यकृत वृद्धि वाले एक चीज़ का ध्यान रखें, किसी किसी व्यक्ति को अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा ले लेते हैं तो किसी को पेट में हल्की जलन हो सकती है, हल्की जलन, लेकिन वो उसको छोड़े नहीं कि इसने ख़राब किया, उसकी आप खुराक कम कर दें। अगर आप आधा चम्मच ले रहे हैं तो चम्मच का तीसरा हिस्सा कर लीजिए। अगर फिर भी, वैसे तो करता नहीं है, मैं भी इस्तेमाल कर देता हूँ अपने ऊपर, अगर फिर भी कोई परेशानी आती है तो चम्मच का चौथा हिस्सा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे बड़ी दिव्या चीज़ जो है वो नहीं हो सकती। दोस्तों हल्दी के और भी बड़े बड़े प्रयोग हैं, इतने प्रयोग हैं कि लगभग दोस्तों मैं हल्दी के ऊपर ही 300 वीडियो बना सकता हूँ, काली मिर्च के ऊपर 300 वीडियो बना सकता हूँ, काला जीरा और जीरे के ऊपर मैं 300 वीडियो बना सकता हूँ। दोस्तों बहुत बड़े लंबे इतिहास होते हैं दोस्तों, हम पढ़े भी हैं और कड़े भी हैं और पक्के गुरुओं के कसे हुए हैं। ऐसा नहीं है हमने कोई आ, क्या बोलते हैं, कोई कंचे नहीं खेले हैं और ना हम कंचे खेलते हैं। डेली दवाइयाँ बनाते हैं, अपने लोकल मरीजों को देखते हैं। ऐसा नहीं हमके आप किसी ने हमसे दवाई मंगाई बाहर से तो हम तब गुजारा कर रहे हैं। हम अपने लोकल पेशेंटों को भी देखते हैं, जिससे हमारा रोटी जरूर अपना रोजी रोटी जो है घर परिवार भी चला है, ऐसा नहीं है। तो व्यक्तिगत तौर पर दोस्तों मैं आपको बता सकता हूँ कि ऐसी औषधि है कि बहुत बड़ी औषधि है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और इससे आप जो लाभ हैं वो भी ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर आप सभी से यही निवेदन करूंगा कि आप माताएं, बहनें, भाई इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये किसी तक भी पहुंच करके उसको लाभ दे सकता है। मुझे ये नहीं कि कोई मुझे ऐसा ऑर्डर दे दे कि हाँ हल्दी दे दो जी, मुझे ये मतलब नहीं है। आप, मैंने तरीका बता दिया आपको, आप यूज़ करिए। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए फिर से मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। नमस्कार।